धूमनगंज पुलिस ने शुक्रवार को अतीक के दोनों नाबालिग बच्चों के संबंध में रिपोर्ट पेश की। धूमनगंज पुलिस की ओर से सीजेएम कोर्ट में पेश किए गए रिपोर्ट में बताया गया है कि अतीक अहमद के दोनों नाबालिग बच्चे राजारूपपुर बाल सुधार गृह में हैं। इस मामले में अगली सुनवाई 27 मार्च को होगी। शाइस्ता परवीन ने 27 फरवरी को प्रयागराज के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के यहां अर्जी देकर बेटों का पता लगाने की गुहार लगाई थी। इस प्रार्थना पत्र में कहा गया था कि 24 फरवरी 2023 की शाम 6 बजे उनके दोनों नाबालिग बेटों एजम अहमद व अबान अहमद को थाना धूमनगंज की पुलिस गलत तरीके से पकड़कर अपने साथ ले गई है। कोर्ट ने 17 मार्च को सुनवाई के दौरान धूमनगंज थाना इंचार्ज को सख्त आदेश दिया था कि दोनों नाबालिग बेटों को कहां रखा गया है ये साफ साफ बताते हुए विस्तृत रिपोर्ट प्रस्तुत करे, नहीं तो कोर्ट की अवमानना का केस चलाया जाएगा। इसके बाद कोर्ट में आज धूमनगंज पुलिस ने अपनी रिपोर्ट पेश की और बताया कि दोनों बच्चे सुरक्षित हैं और राजकीय बाल संरक्षण गृह राजारूपपुर में है। वहीं कोर्ट ने अतीक के वकील को चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के समक्ष बच्चों की सुपुर्दगी के संबंध में आवेदन देने के लिए कहा है।